Hello guys, welcome to c p sharma classes. Now we will study about Marsilea plant. हम टेरिडोफाइटा में टेरिडोफाइटा के करेक्टर्स, जनरल करेक्टर्स पढ़ चुके हैं, साइलोटम पढ़ चुके हैं, सिलेजिनेला, इक्विसिटम प्लांट, इन सभी के बारे में हम डिटेल से स्टडी कर चुके हैं। अब हमारा टॉपिक है Marsilea प्लांट। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे Marsilea प्लांट की सिस्टमेटिक पोजीशन, उसकी हैबिट हैबिटेट, उसका डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ कहाँ है, साथ में जो Marsilea प्लांट है उसकी प्रत्येक स्ट्रक्चर की डिटेल में स्टडी करेंगे, उसकी लीफलेट्स के बारे में, पिटियोल के बारे में, उसके स्पोरोकार्प के बारे में, राइजोम, रूट्स, इन सभी की हम एक्सटर्नल और इंटरनल मॉर्फोलॉजी पढ़ेंगे। पहले हम पढ़ेंगे रूट की एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी, फिर पढ़ेंगे रूट की इंटरनल मॉर्फोलॉजी, फिर पढ़ेंगे राइजोम, राइजोम की एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी, फिर इंटरनल मॉर्फोलॉजी, स्पोरोकार्प की मॉर्फोलॉजी, स्पोरोकार्प का क्या कार्य है, ठीक है, पिटियोल की जो एक्सटर्नल और इंटरनल मॉर्फोलॉजी पढ़ेंगे, साथ में लीफलेट्स के बारे में भी पढ़ेंगे। तो हम अब शुरू करते हैं हमारा लेक्चर सिस्टमेटिक पोजीशन से। सिस्टमेटिक पोजीशन Marsilea का है। जो Marsilea प्लांट है उसको डिवीजन फिलिकोफाइटा में रखा गया है। इसका डिवीजन है फिलिकोफाइटा और इसकी जो क्लास है लेप्टोस्पोरेंजियोप्सिडा है। इसका जो डिवीजन है फिलिकोप्सिडा, वो फिलिकोफाइटा और लेप्टोस्पोरेंजियोप्सिडा इसकी क्लास है। इसका ऑर्डर है मार्सिएलसियल्स, उसकी जो फैमिली है मार्सिलिएसी है, इसका जीनस है Marsilea। हम जीनस के जो नाम है उसके नीचे हम अंडरलाइन करते हैं या उसे लेटिन में लिखते हैं। जो Marsilea का प्लांट है उसे हम पेपरवर्ट के नाम से भी जानते हैं। Marsilea के प्लांट को हम पेपरवर्ट के नाम से भी जानते हैं। पेपरवर्ट प्लांट होता है उस, वो Marsilea का ही नाम है। तो अब हम देखते हैं जो ये Marsilea प्लांट है ये विश्वव्यापी एक वंश है, यानी विश्वव्यापी जाति है, जीनस है। ये सब जगह पाया जाता है। लगभग लगभग इसकी 65 स्पीसीज पाई जाती है वर्ल्ड में, इसकी 65 स्पीसीज पाई जाती है। और ये ज़्यादातर एक्वेटिक और एम्फीबायोस हैबिटेट वाले होते हैं। एक्वेटिक और एम्फीबायोस हैबिटेट वाले होते हैं। ये जो Marsilea प्लांट है यह टेम्परेट और साथ में ट्रॉपिकल रीजन्स में व्यापक रूप से वितरित होता है।
हम बता दें कि जो अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया है वहाँ पर मार्सिलिया की सबसे ज़्यादा स्पीसीज पाई जाती है। ठीक है, अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया में जो मार्सिलिया प्लांट है उसकी सबसे ज़्यादा स्पीसीज पाई जाती हैं और भारत में इसकी लगभग टेन स्पीसीज पाई जाती है। भारत में इसकी कितनी स्पीसीज पाई जाती है? टेन स्पीसीज इसकी पाई जाती है, जैसे Marsilea aegyptiaca, Marsilea brachypus, Marsilea brachycarpa, ठीक है, Marsilea condensata, Marsilea minuta, Marsilea gracilenta. ये कुछ इसकी स्पीसीज होती हैं वो जीरोफिटिक भी होती हैं, जैसे मार्सिलिया राजस्थानेंसिस, मार्सिलिया हिरसुटा। ये ऑस्ट्रेलियन जाति है और ये अत्यधिक शुष्क आवासों में लंबे समय तक जीवित रहती है। मार्सिलियन हिरसुटा एक जाति इसकी स्पीसीज है मार्सिलिया क्वाड्रिफोलिया। मार्सिलिया क्वाड्रिफोलिया ये स्वच्छ जलीय तालाबों में उगती है और छिछले या दलदल मार्स वाले क्षेत्र में पाई जाती है। ठीक है गाइस, अब हम देखते हैं जो मार्सिलिया है उसके करैक्टरिस्टिक्स के बारे में। जो ये मार्सिलिया का ये प्लांट है, इसमें ये लीफलेट्स पाई जाती है, इसका पिटियोल होगा, इसमें नीचे ये लगे हुए होते हैं स्पोरोकार्प, इसमें राइजोम पाया जाता है, साथ में रूट भी पाई जाती है। जो मार्सिलिया का प्लांट होता है वो बहुवर्षीय होता है, यानी बहुत से वर्षों तक जीवित रह सकता है, यानी एक वर्ष में ख़त्म नहीं होता ये। ये प्लांट होता है बहुत छोटा होता है लगभग, और ये शाकीय पादप होता है। ठीक है, इसमें एक जो राइजोम होता है वो भूमिगत प्रकंद होता है, और जो राइजोम के ऊपर वाला भाग होगा पिटियोल, उससे पत्तियां निकली हुई होगी, और नीचे की ओर इसमें अपस्थानिक मूलें यानी अपस्थानिक रूट्स विकसित होती है। अब देखते हैं इसकी जो मार्सिलिया प्लांट है उसकी बहुत सी जातियां होती है, और बहुत सी जातियों में इसकी जो लीफ होती है वो अलग-अलग प्रकार की हो सकती है। इसकी लीफलेट्स ये कुछ में ऐसी होती है, कुछ में ऐसी होती है, ठीक है, कुछ में ऐसी होती है। तो ये है इसकी, ये इसमें जो पाया जा रहा है ये रूट्स हैं, ये राइजोम है इसका, ये स्पोरोकार्प इसमें पाया जा रहा है। अब हम डिटेल में स्टडी करते हैं इसकी रूट, स्टेम यानी पिटियोल, लीफलेट्स, स्पोरोकार्प सभी के बारे में। तो शुरू करते हैं हम इसकी रूट की एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी से। पहले हम पढ़ेंगे इसकी रूट की एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी। इसकी रूट क्या होती है? प्राथमिक इसमें जो जड़ होती है वो अल्पकालिक होती है, यानी बहुत कम समय में ही वो नष्ट हो जाती है। और नष्ट होने के बाद क्या होगा कि इसमें एडवेंटेटियस जो रूट्स हैं वो विकसित होंगी, यानी प्राथमिक जड़ बहुत जल्दी ही ख़त्म हो जाएगी और ख़त्म होने के बाद इसमें क्या होगा, अपस्थानिक जड़ें विकसित होगी। ठीक है, जो अपस्थानिक जड़ें होती है इसमें, ये अपस्थानिक जड़ें होती है, ये राइजोम की नोड की जो निचली सतह है, ये राइजोम है, इसकी नोड होगी, उसकी निचली सतह से विकसित होती है, ठीक है। कुछ स्पीसीज में रूट इंटरनोड्स में भी से भी उत्पन्न होती है, यानी अपस्थानिक जड़ें ज़्यादातर तो नोड राइजोम की नोड से ही विकसित होती है, बट कुछ स्पीसीज हैं जिनमें रूट्स इंटरनोड से भी उत्पन्न होती है, जैसे मार्सिलिया इजिप्टिका, ठीक है। इजिप्टिका इसमें जो इंटरनोड से इसकी एडवेंटेशियस जो रूट एज हैं वो निकलती है। जो इसकी रूट होती है वो एक्रोपीटल क्रम में विकसित होती है और दो पंक्तियों में विन्यासित होती है। इसकी रूट्स की स्ट्रक्चर देखें तो ये बहुत ही पतली होती है और अशाखित होती है, साथ में मोनोपोडियल होती है, यानी पतली, अशाखित और मोनोपोडियल होती है। अब हम देखते हैं इसकी इंटरनल मॉर्फोलॉजी के बारे में। ये है मार्सिलिया प्लांट की इंटरनल स्ट्रक्चर रूट की, ठीक है। इसका जो रूट होता है उसकी ये है आउटलाइन स्ट्रक्चर और ये है सेलुलर स्ट्रक्चर। इसकी रूट की स्ट्रक्चर को हम पहचान किससे सकते हैं कि मेन करेक्टर क्या होगा जो मार्सिलिया प्लांट है इसमें। इसमें क्या होता है कि एयर चैम्बर्स पाए जाते हैं। इसकी जो इंटरनल स्ट्रक्चर होती है उसमें ये एयर चैम्बर्स पाए जाते हैं, ठीक है गाइस। तो इनसे हम पहचान सकते हैं कि ये जो प्लांट है ये मार्सिलिया का प्लांट है, क्योंकि इसमें एयर चैम्बर्स पाए जा रहे हैं। अब देखते हैं हम इसकी जो इंटरनल स्ट्रक्चर है उसकी स्टडी एपिडर्मिस, कॉर्टेक्स, कॉर्टेक्स के दो भाग में कर सकते हैं, आउटर और इनर, एंडोडर्मिस, फिर देखेंगे इसकी पिथ के बारे में, ठीक है। इसकी ये होती है एपिडर्मिस, एपिडर्मिस के बाद में पाया जाता है इसमें एयर चैम्बर, एयर चैम्बर के बाद ये है इसका आउटर कॉर्टेक्स, साथ में ये होगा इसका इनर कॉर्टेक्स। जो कॉर्टेक्स का अंदर वाला, सबसे अंदर वाला भाग हो जाएगा इसका एंडोडर्मिस, एंडोडर्मिस के बाद में आएगा इसमें जाइलम फ्लोएम, और ये जो ये स्ट्रक्चर ऐसी स्ट्रक्चर है इसे हम सेप्टा कहते हैं, यानी ये स्ट्रक्चर होगी, ये उसकी सेप्टा होगी, ये एयर चैम्बर को अलग कर रही है, ठीक है गाइस। तो अब हम इसकी स्टडी करें तो इसकी स्टडी किस किस टॉपिक्स में कर सकते हैं। तो पहला टॉपिक होगा हमारा एपिडर्मिस, एपिडर्मिस। दूसरा टॉपिक होगा हमारा कॉर्टेक्स, फिर कॉर्टेक्स को हमने बांटा दो में, आउटर और दूसरा होगा इनर, ठीक है गाइस। तीसरा होगा हमारा एंडोडर्मिस ले सकते हैं हम, चौथा होगा हमारा इसकी स्टील। ठीक है गाइस, इन टॉपिकों के बीच में इसकी स्टडी कर सकते हैं हम। पहले देखते हैं इसकी एपिडर्मिस के बारे में। इसकी जो एपिडर्मिस है वो वन लेयर्ड होती है, यानी यह कोशिकाओं का एक स्तर होता है जिसकी बाह्य भित्तियां स्थूलित होती है। एपिडर्मिस कोशिकाओं का एक स्तर है जिसकी बाह्य भित्तियां स्थूलित होती है। ठीक है, बाहर की जो लेयर होती है वो स्थूलित होती है। अब देखते हैं इसके कोर्टेक्स के बारे में। इसका जो कोर्टेक्स होता है दो क्षेत्रों में बटा हुआ होता है, एक होता है आउटर कोर्टेक्स और दूसरा होता है इसका इनर कोर्टेक्स। जो इसकी जो कोर्टेक्स होता है उसकी सेल्स होती हैं वो पेरेन्काइमेटस सेल्स से बनी हुई होती है, यानी जो आउटर कोर्टेक्स होगा वो पेरेन्काइमेटस सेल्स से बना हुआ होगा। अब हम देखते हैं इसके आउटर कोर्टेक्स के बारे में। जो इसका आउटर कोर्टेक्स है पेरेन्काइमेटस सेल से बना होता है तथा इस क्षेत्र में बड़े वायु कोष्ठ यानी एयर चैम्बर प्रेजेंट रहते हैं। इसका आउटर कोर्टेक्स है, इसमें एयर चैम्बर भी प्रेजेंट रहते हैं, जो एक पंक्ति है अरीय पत्तों के द्वारा एक दूसरे से पृथक रहते हैं। जो ये सेप्टा होते हैं इनके द्वारा एक दूसरे से पृथक रहते हैं ये एयर चैम्बर। तो इसके सेप्टा के बारे में बताएं तो इसके सेप्टा यूनिसेरिएट होते हैं। इसके सेप्टा कैसे होते हैं? यूनिसेरिएट और रेडियल होते हैं। इसके सेप्टा यूरिसेरिएट, यूनिसेरिएट और रेडियल, यूनिसेरिएट साथ में रेडियल इसके सेप्टा होते हैं। यानी इसके आउटर कॉर्टेक्स में हमने देखा कि ये पेरेन्काइमेटस सेल्स से बना हुआ होगा। दूसरी बात, इसमें एयर चैम्बर्स पाए जा रहे हैं। और तीसरी बात कि इसके जो एयर चैम्बर्स हैं वो यूनिसेरिएट और रेडियल सेप्टा के द्वारा। अब देखते हैं इसका इनर कॉर्टेक्स के बारे में। ये स्ट्रक्चर है इसके इनर कॉर्टेक्स की। इसका इनर कॉर्टेक्स संघन होता है, ठीक है, ये कम सघन होता है आउटर कॉर्टेक्स, जबकि इनर कॉर्टेक्स ज़्यादा कंडेंसेट होता है, संघन होता है। ये पेरेन्काइमेटस सेल्स का ही बना होता है। इसका आउटर और इनर दोनों कॉर्टेक्स पेरेन्काइमेटस सेल्स के बने हुए होते हैं। बट इसका जो इनर कॉर्टेक्स है उसका भीतरी कुछ स्तर स्क्लेरेन्काइमेटस सेल्स का बना हुआ होता है। कुछ स्तर अंदर वाला कुछ स्तर इनर कॉर्टेक्स का स्क्लेरेन्काइमेटस सेल्स का बना हुआ होता है। और जो इसका इनर कॉर्टेक्स की अंदर वाली जो लेयर हो जाएगी वो एंडोडर्मिस कहलाएगी, हम जानते हैं। तो आउटर कॉर्टेक्स और इनर कॉर्टेक्स में इसमें डिफरेंस क्या निकला कि आउटर कॉर्टेक्स में पहला तो एयर चैम्बर थे, इनर में नहीं है। आउटर कॉर्टेक्स पूरा ही पेरेन्काइमेटस सेल्स का बना हुआ होता था, जबकि इसका इनर कॉर्टेक्स बाहर से पेरेन्काइमेटस सेल्स का और अंदर से कुछ भाग स्क्लेरेन्काइमेटस सेल्स का बना हुआ होता है।
ये इसकी एंडोडर्मिस है। एंडोडर्मिस के बाद में देखते हैं इसकी पित्त के बारे में, इसकी स्टील के बारे में देखते हैं पहले तो। इसमें स्टील होती है वो प्रोटोस्टील होती है। इसकी स्टील कौन सी होती है? प्रोटोस्टील। ठीक है गाइस, और इसमें एक स्तरीय परिरंभ पेरिसाइकिल द्वारा घिरी हुई रहती है। इसकी स्टील प्रोटोस्टील होती है और एक जो वन लेयर्ड पेरिसाइकिल है उसके द्वारा घिरी हुई रहती है। जो इसका जाइलम होता है वो डाइआर्क और एक्सार्क होता है। इसका जाइलम डाइआर्क, यह इसका जाइलम डाइआर्क और एक्सार्क होता है। इसमें प्रोटोजाइलम एक दूसरे से विपरीत दिशा में होते हैं तथा जाइलम के दोनों ओर फ्लोएम समूह होते हैं। जाइलम वाहिकाओं, वाहिनिकाओं ट्रैकिड से बना होता है और जिसका ये फ्लोएम है ये ऐसा पाया जा रहा है यहाँ पे जाइलम के दोनों ओर। जिसका जो जाइलम है ये डाइआर्क और एक्सार्क होता है। यहाँ पे इसका जाइलम डाइआर्क और एक्सार्क होता है। इसकी जो स्टील होती है वो प्रोटोस्टील होती है। ठीक है गाइस, इसकी सेलुलर स्ट्रक्चर में हम देख सकते हैं ये इसकी एपिडर्मिस है, ये इसके एयर चैम्बर है, ये इसका सेप्टा है। ये जो सेप्टा है ये यूनिसेरिएट और रेडियल होता है, यूनिसेरिएट और रेडियल सेप्टा पाया जाता है इसमें। ये इसका आउटर कॉर्टेक्स जो पेरेन्काइमेटस सेल्स का बना होता है, पूरी ही पेरेन्काइमेटस सेल्स होती है, जबकि इसका ये इनर कॉर्टेक्स है। इनर कॉर्टेक्स बाहर से पेरेन्काइमेटस और अंदर से कुछ सेल, कुछ ही सेल स्क्लेरेन्काइमेटस सेल्स होती है। ये इसकी एंडोडर्मिस आ गई, ये पेरिसाइकिल आ गया, ये इसका जाइलम, इसका जाइलम है ये डाइआर्क और एक्सार्क है। इसकी पिथ है प्रोटोस्टील, ये इसका फ्लोएम पाया जा रहा है, ये इसकी पेरिसाइकिल है। तो ये हुआ Marsilea प्लांट की रूट की एक्सटर्नल और इंटरनल मॉर्फोलॉजी। अब हम देखते हैं राइजोम के बारे में। जो इसका Marsilea प्लांट का राइजोम है उसके बारे में देखते हैं। इसकी जो राइजोम की इंटरनल स्ट्रक्चर है, उसकी जो आंतरिक संरचना है उसको हम एपिडर्मिस, कॉर्टेक्स और स्टील में बांट सकते हैं। ये राइजोम की इंटरनल स्ट्रक्चर है। अब हम देखते हैं Marsilea प्लांट के राइजोम के बारे में। ये Marsilea प्लांट का जो राइजोम है उसका इंटरनल स्ट्रक्चर है, सेलुलर स्ट्रक्चर। इसमें यह इसकी एपिडर्मिस सबसे बाहर की लेयर होती है एपिडर्मिस। BSc के पॉइंट व्यू से ये नोट्स बहुत अच्छे हैं और अगर आपको ये नोट्स चाहिए, व्हाट्सएप पे चाहिए तो आप मेरे से संपर्क कर सकते हैं या कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको फ़ोटोज सेंड कर दूंगा। और आप वीडियो के लास्ट में भी देख सकते हैं, मैं वीडियो के लास्ट में भी फ़ोटोज अटैच करूंगा, तो वहाँ से भी आप स्क्रीनशॉट लेकर ये नोट्स ले सकते हैं।
तो अब हम देखते हैं राइजोम की इंटरनल स्ट्रक्चर के बारे में। इसमें सबसे बाहर की लेयर है, ये एपिडर्मिस कहलाती है। ये लेयर है, इसको हम एपिडर्मिस कहते हैं। ये सबसे बाहर की लेयर होती है और एक स्तरीय सतत परत होती है, ठीक है। इसकी कोशिकाएं मोटी भित्ति युक्त होती है। एपिडर्मिस की ये सेल्स हैं, ये मोटी है ना, तो ये मोटी भित्ति युक्त होती है और उसमें की जो बाह्य त्वचा होती है उसमें रंध्र एब्सेंट होते हैं, यानी स्टोमेटा नहीं पाए जाते हैं। राइजोम में इसमें स्टोमेटा नहीं पाए जा रहे हैं। दूसरा भाग है इसका कोर्टेक्स का। तो कोर्टेक्स का ये भाग हो गया आउटर कोर्टेक्स, ये हो गया इसका इनर कोर्टेक्स। सेल्स अलग अलग दिखा रखी है मैंने। ये है इसकी इनर कोर्टेक्स, वो मिडिल कोर्टेक्स, ये इसका इनर कोर्टेक्स और ये हो गया इसका आउटर कोर्टेक्स। इसमें ये पाए जा रहे हैं सेप्टा और ये वही एयर चैम्बर्स हैं। इसके कोर्टेक्स के बारे में बताएं तो इसका जो कोर्टेक्स होता है मल्टी लेयर्ड होता है और ये एपिडर्मिस के जस्ट नीचे पाया जाता है। इसकी जो मार्सिलिया का राइजोम है उसमें एपिडर्मिस के जस्ट नीचे एक मल्टी लेयर्ड चौड़ा कोर्टेक्स होता है और ये कोर्टेक्स तीन भागों में बटा हुआ होता है। इसके तीन भाग हैं, आउटर कोर्टेक्स, इनर कोर्टेक्स और मिडिल कोर्टेक्स। पहले हम देखते हैं आउटर कोर्टेक्स के बारे में। इसका जो आउटर कोर्टेक्स का ये भाग है, ये भाग इसका आउटर कोर्टेक्स का भाग कहलाता है और ये भाग पेरेन्काइमेटस सेल्स से बना हुआ होता है तथा इसमें बड़े वायु कोष्ठक प्रेजेंट होते हैं, यानी एयर चैम्बर पाए जाते हैं। ये हैं इसके एयर चैम्बर, ठीक है गाइस। जो एयर चैम्बर होते हैं वो एक दूसरे से एक यूनिसेरिएट और रेडियल सेप्टा द्वारा अलग रहते हैं। ये सेप्टा है, ये जो ये दोनों, ये वाला और ये वाला, ये दोनों एक सेप्टा के द्वारा अलग रहते हैं और ये सेप्टा होता है यूनिसेरिएट रेडियल सेप्टा, ठीक है गाइस। अब हम देखते हैं मिडिल कोर्टेक्स के बारे में। जो इसका मिडिल कोर्टेक्स होता है यह स्क्लेरेन्काइमेटस सेल्स के कुछ स्तरों का बना होता है और ये राइजोम को यांत्रिक दृढ़ता यानी मैकेनिक स्ट्रेंथ प्रदान करता है। इसका जो मिडिल कोर्टेक्स होता है वो स्क्लेरेन्काइमेटस सेल्स का बना हुआ होता है, जो इसे मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्राप्त करता है, यानी मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रदान करता है इसको। अब देखते हैं इसके इनर कोर्टेक्स के बारे में। इसका जो इनर कोर्टेक्स होता है यह सघन मृतोत्तकीय सेल्स का बना होता है, यानी कंडेंसेट पेरेन्काइमेटस सेल्स का बना हुआ होता है। इस भाग में स्टार्च संचित रहता है और कुछ सेल्स होती हैं उनमें टेनिन भी रहता है। इसका आउटर कोर्टेक्स बना हुआ था पेरेन्काइमेटस सेल्स का, इसका मिडिल कोर्टेक्स बना हुआ है स्क्लेरेन्काइमेटस सेल्स का, और इसका जो इनर कोर्टेक्स है वो बहुत सघन, बहुत ज़्यादा सघन पेरेन्काइमेटस सेल्स का बना हुआ है। जो इसका इनर कोर्टेक्स है उसमें स्टार्च और कुछ सेल्स में टेनिन जमा हुआ रहता है। अब हम देखते हैं इसकी एंडोडर्मिस के बारे में। यह है इसकी आउटर एंडोडर्मिस और एक और पाई जाती है इसमें इनर एंडोडर्मिस, यानी इसमें आउटर एंडोडर्मिस और आउटर पेरिसाइकिल, इनर एंडोडर्मिस और इनर पेरिसाइकिल, ये दो पाई जाती है। ठीक है गाइस, अब हम देखते हैं इसकी स्टील के बारे में। इसकी जो स्टील है मार्सिलिया के राइजोम के केंद्रीय भाग में एम्फीप्लोइक साइफोनोस्टील होती है, एम्फीफ्लोइक साइफोनोस्टील होती है इसमें, यानी उभय फ्लोएमी नालरंभ, यानी एम्फीफ्लोइक साइफोनोस्टील होती है। जाइलम एक वलय के रूप में प्रेजेंट होता है और प्रोटोजाइलम एक्जार्क होता है, जैसे मार्सिलिया वेस्टिटा, तथा इसमें मिजार्क किसमें होता है, मार्सिलिया इजिप्टिका में मिजार्क होता है। जाइलम के बाहरी व भीतरी दोनों और क्रमशः बाह्य फ्लोएम और भीतरी फ्लोएम की वलय प्रेजेंट होती है और बाह्य व भीतरी फ्लोएम क्रमशः एकल स्तरीय पेरिसाइकिल द्वारा।